Mutual Inductance. Self में क्या था, खुद के करंट के कारण खुद ईएमएफ जनरेट कर रहा था।
हाँ।
म्यूचुअल में है दूसरे के कारण। मान लो अब कॉम्बिनेशन है, आखिर इंडक्टेंस जो था एल, सेल्फ इंडक्टेंस एल, वो भी किसी करंट के ऊपर डिपेंड नहीं कर रहा था, किसी मैग्नेटिक फील्ड के ऊपर डिपेंड नहीं कर रहा था, वो शेप एंड साइज के ऊपर डिपेंड कर रहा था। यस, शेप एंड साइज, वो खुद के शेप एंड साइज के ऊपर डिपेंड कर रहा था। अब यहाँ पर भी एक से ज्यादा लूप है, मान लो एक ये लूप है और एक ये लूप है, इन दोनों के बीच की दूरी फिक्स कर दे मान लो, ठीक है। और अगर अब इसमें से करंट चेंज होगा तो यहाँ से भी फ्लक्स चेंज होगा,
ठीक है।
तो इसके करंट के कारण यहाँ पर फ्लक्स चेंज हो रहा है और यहाँ पर ईएमएफ जनरेट हो रहा है, तो इसको अपन क्या बोल रहे हैं, म्यूचुअल, Mutual Inductance,
ठीक है।
इंडक्टेंस, ठीक है। एम से किससे डिनोट कर रहे हैं, एम से। जैसे इसको एल से किए थे सेल्फ इंडक्टेंस को, वैसे Mutual Inductance को कर, किससे कर रहे हैं, एम। पूरा कॉन्सेप्ट वही है कि ये जो फ्लक्स है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा करंट के। अब करंट इन सेकेंड वन, अब पिछले बार क्या था, खुद का करंट था, अब किसी और का करंट है, है ना, किसी और के करंट के ऊपर डिपेंड करेगा यहाँ पर फ्लक्स। तो यहाँ पर अपन ने बोल दिया flux is equal to M into I. वहाँ पर क्या बोल दिया था, flux is equal to L into I. वहाँ पर सेल्फ इंडक्टेंस में क्या बोला था, सेम है, डिट्टो, एकदम डिट्टो। सेल्फ इंडक्टेंस में क्या बोला था कि अगर कोई ये इंडक्टेंस है एल, यहाँ से करंट I जा रहा है और रेट ऑफ चेंज हो रहा है D I by D T, तो यहाँ पर जो पोटेंशियल डिफरेंस था ईएमएफ, वो अपन ने लिखा था L D I by D T. तो यहाँ पर अपन क्या बोल देंगे, L M D I by D T. बस ये अंतर है और कुछ भी अंतर नहीं है, ठीक है। तो Mutual Inductance के ऊपर मैं आपको क्वेश्चंस देता हूं बहुत सारे, बहुत सारे क्या एक दो क्वेश्चन करेंगे। पाँच लाइन का क्वेश्चन इसको छोड़ो, हाँ ये एक लाइन का ये करते हैं, ठीक है। सवाल ही इतना बड़ा, पाँच लाइन का कौन पढ़ेगा। देखो क्या बोला है, दो कॉइल हैं, सर्कुलर कॉइल, ठीक है। पहला केस में बोला हुआ है, दो क्वेश्चन है इसमें। पहला केस में बोला हुआ है कि ये दोनों सेम प्लेन में है, मतलब ये जिस प्लेन में है ये भी बड़ा वाला और छोटा वाला सब, सब सेम प्लेन में है, ठीक है। छोटे वाले का रेडियस है ए वन, बड़े वाले का रेडियस है ए टू, और बोला गया कि ए टू जो है वो बहुत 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 बड़ा है ए वन के, ठीक है। अब आपको बोला है Mutual Inductance बताओ दोनों का। तो देखो Mutual Inductance किसी चीज के ऊपर तो डिपेंड करता नहीं करंट वरेंट के, तो किसी भी एक लूप में करंट ले लो, उसके चक्कर उसके जगह, उसके वजह से दूसरे लूप में क्या निकालो, फ्लक्स।
हाँ।
और फिर आपको मालूम है flux is equal to M into I, तो जो फ्लक्स आएगा उसको एम आई के प्रोपोर्शनल कर दो, तो एम की वैल्यू आ जाएगी Mutual Inductance की, है ना।
दस लाख।
तो अब सवाल उठता है कि किसको लें? सवाल क्या उठता है कि इसमें अंदर वाले में करंट लें कि बाहर वाले में? खुद से बताओ कि किसमें लेने से ज़्यादा आसान जाएगा। किसमें करंट लोगे तो दूसरे में फ्लक्स लगाना निकालना बहुत इजी होगा। किसमें? बताओ। आप खुद अटेम्प्ट करो, मैं कुछ नहीं बोल रहा हूँ, आप खुद अटेम्प्ट करो।
ठीक है। इसमें भी ले सकते हैं।
हाँ। किसी में भी ले सकते हैं, लेकिन एक में लोगे तो फ़ायदा मिलेगा, तुरंत आंसर आएगा। और एक में लोगे तो कर ही नहीं पाओगे, किसमें लेंगे तो हो जाएगा। देखो Mutual Inductance समझ में आया, किसी एक में करंट जा रहा है, उसके कारण दूसरे में फ्लक्स चेंज हो रहा है। तो किसी एक लूप में आपको करंट लेना पड़ेगा। अब ये ज़रूरी नहीं है सर्कुलर हो, ये स्क्वायर हो सकता है, रेक्टेंगुलर हो सकता है, कैसा भी हो सकता है। एक में करंट के कारण उसके आगे दूसरा जो है उसमें से क्या निकालना है, फ्लक्स। तो flux is equal to M into I, simple सा ये कॉन्सेप्ट है। ये कॉन्सेप्ट को लगा करके यहाँ पर आपको निकालना है Mutual Inductance कितना है, एम बताना है आपको, क्योंकि एम करंट वगैरह के ऊपर डिपेंड नहीं करेगा, शेप एंड साइज़ के ऊपर डिपेंड करेगा। तो शेप एंड साइज़ तो फिक्स्ड है।
हाँ।
तो बताओ,
अम, सर मुझे
देखो करके देख लो ना, आइडिया नहीं हो रहा कोई बात नहीं। मानते हैं कि इसमें अगर करंट आई मान लें, तो इसमें अगर करंट आई होगा तो यहाँ पर मैग्नेटिक फ्लक्स कैसे होगा, आ, आ, ऐसे अंदर, यहाँ पर अंदर गया होगा
हाँ।
और यहाँ से बाहर आया होगा। अब इस बड़े वाले से टोटल फ्लक्स निकालना कितना इंपॉसिबल है, यहाँ पर पूरे में अंदर गया है और यहाँ पर पूरे में बाहर है, कितना कितना दूर इंटीग्रेट करोगे हालत खराब हो जाएगी फ्लक्स निकालने में, है ना। बड़े वाले में फ्लक्स निकालना हालत खराब हो जाएगी। तो इसलिए, और अपन को एक और डाटा दिया हुआ है कि A two is greater than greater than greater than greater than A one, मतलब ए वन एकदम छोटा है और ए टू एकदम बड़ा है। तो देखो अपन क्या करेंगे,
हाँ, वो हो जाए।
तो नेट फ्लक्स निकालना था, नेट फ्लक्स यहाँ का प्लस अगर मानेंगे तो यहाँ का माइनस, और हर जगह वेरिएबल है, हर जगह वेरिएबल है। हाँ, अगर A1 में आपने करंट माना है तो पूरा A2 के अंदर फ्लक्स निकालोगे, बात समझ में आई। और अगर A2 में करंट मान लो आई, तो मालूम है इसके कारण अंदर में तो पूरा एकदम छोटा बोला है, A1 is very small than A2। Actual में तो डायग्राम ही ऐसा है कि अगर A2 ऐसा है तो A1 ऐसा, तो अंदर तो पूरे में यूनिफॉर्म मान सकते हो। और एक सर्कल के कारण सेंटर में कितना मैग्नेटिक फ़ील्ड होता है, mu naught I by two R, two R, mu naught I by two R. ये हो गया मैग्नेटिक फ़ील्ड अंदर में बड़े वाले के कारण, और अंदर में पूरा एरिया पूरा में मैग्नेटिक फ़ील्ड कांस्टेंट मान सकते हैं, तो फ्लक्स क्या हो जाएगा, flux will be magnetic field into area pi A one square. तो flux is equal to M into I, I ने आई को बेरहमी से मार डाला, एम की वैल्यू आ गई simply mu naught pi A one square by two A two. Easy था। चलो नेक्स्ट सवाल,
सर तो मुझे ये बताइए जरा कि लूप में जो है लूप तो पूरा एरिया थोड़ा ना है, करंट तो बस उससे वायर है ना।
हाँ वायर है कोने में, तो उस पूरे उस पूरे लूप के अंदर एरिया निकालेंगे ना, एरिया से मल्टीप्लाई करेंगे तब तो फ्लक्स निकलेगा। फ्लक्स क्या होता था? मैग्नेटिक फ्लक्स होता था magnetic field into area, B dot D A, याद आ रहा है क्या? Integration of B dot D A. तो यहाँ पर पूरे में मैग्नेटिक फील्ड कांस्टेंट मान लिया अपन ने कितनी, mu naught I by two A two.
ठीक है।
तो मैग्नेटिक फील्ड इंटू पूरा एरिया करेंगे तो पूरा इसमें से फ्लक्स आ गया। तो एक में करंट लिया, दूसरे में फ्लक्स लिया।
तो
मतलब
नहीं, मैं ये बोल रही हूँ कि
अंदर वाले में करंट लिया अपन ने, है ना, अगर आप अंदर वाले में करंट लोगे तो पूरा बाहर वाले के अंदर में मैग्नेटिक फ्लक्स निकालना पड़ेगा इस पूरे एरिया में।
हाँ, पूरा एरिया वाला पूरा
वो लूप के अंदर ना फ्लक्स एक लाइन में थोड़ी फ्लक्स निकाल पाओगे, फ्लक्स तो पूरा एक एरिया में निकाल पाओगे ना। और आप जो भी आप सर्कुलर लूप लिए उसके बीच का पूरा एरिया, अगर ऐसा सर्कुलर लूप है तो इस पूरे एरिया से आपको जो भी फ्लक्स आ रहा है बी डॉट डी है वो निकालोगे in a circular loop. Yes.